बुजर्ग दमपत्ती के बीच आपसी लड़ाई को लेकर हाई कोट में दाखिली आचिका पर कोट को कहना पड़ा कि लगता है कल्यूग आ गया है इलाबाद हाई कोट के इस चिपड़ी सुनने के बाद सबके मन में सवाल है कि आखिर कोट को ऐसा कहना क्यूं पड़ा दरसल 75-80 साल के एक बुजर्ग कपल में कानूनी लड़ाई चल रही है मामला गुजारा भथ्ते को लेकर है इलाबाद हाई कोट में मंगलवार को सुनवाई थी एक समय ऐसा आया जब कोट को कहना पड़ा कि इस से जाहिर होता है कि कल्यूग आ चुका है दमपत्ती गुजरा भथ्ता पाने के लिए कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं पती ने हाई कोट में याचिका दाखिल कर निचली अदालत के एक आदेश को चुनवती दी थी हालकि कोट ने पती की याचिका पर पत्नी को नोटिस जारी किया है और कहा है कि उम्मीद है कि वे अगली तारीख पर दोनों किसी समझोते के साथ आएंगे यादेश नैमूर्ती, सौरब श्याम, शमशेरी ने अलिगड के मुनेश गुपता की याचिका पर दिया है यह पूरा मामला अलिगड का है, अलिगड के रहने वाले मुनेश कुमार गुपता स्वास्त विभाग में सुपरवाइजर के पत से रेटायर हो चुके हैं इस समय उनकी उम्र करीब 80 साल है, उनकी पतनी है गाइत्री देवी जिनकी उम्र 76 साल है, इन दोनों के बीची संपत्ती को लेकर विवाद चल रहा है दोनों का जगडा पुलिस के पास पहुँचा, इसके बाद पुलिस ने दोनों की काउंसिलिंग की, लेकिन बात नहीं बनी और पती पतनी अलग रहने लगे इसके बाद पतनी ने फैमिली कोट में कहते हुए याचिका दायर की कि उनके पती की पेंचन करीब 35,000 रुपए है, इन में से 15,000 रुपए उन्हें गुजारे भथ्ते के रुपें दिया जाए इस पर फैमिली कोट ने उन्हें 5,000 रुपए दिये जाने का आदेश भी सुना दिया, पती ने इसी के खिलाफ इलाबाद हाई कोट में याचिका दाखिल कर दी इसी मामले के सुनवाई के दورान जजज श्याम शम्शेरी को ये कहना पड़ गया कि उन्होंने दमपत्थी को समझाने, बुझाने की बहुत कोशिकी जस्टिस शौरब श्याम समशेरी इस याचिका पर सुनवाई कर रहे थे उन्होंने टिपणी करते हुए कहा कि लगता है कल्यूग आ गया है और ऐसी कानूनी लड़ाई चिंता का विशह है उन्होंने दमपत्ति को सलाह देने के भी कोशिश की लेकिन दोनों नहीं तयार कोट के आदेश को चुनौती दी है फिलाल हाई कोट ने गायतरी को नोटेस जारी किया है और कहा है हमें उम्मीद है कि अगली सुनवाई तक वो किसी समझोते तक पहुँच जाएंगे नबीटी ओनलाइन की रेपोर्ट झाल